वो और के बाद रेचल अपने हस्बंड के पास आती है जिस घर में रह रहे थे उस घर को उसी के ओनर के साथ उन्हें शेर करना पड़ता है और इसी वज़े से सारी प्रॉलम हुई थी हस्बंड वाइफ के बीच में भी जैसे चीज़े लग रही थी वैसी थी नहीं हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको दाफ्टर मैंथ ये 2019 की एक बहुत अच्छी ड्रामा मूवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच्छ लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बीना किसी देरी के एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मैं गारेक्टर रेचल को जर्मनी में आता हुआ देख सकते हैं यह 1945 का टाइम था इंगलंड ने जर्मनी पर हमला किया था और वो जीच चुके थे रेचल का हस्बन यह इंगलंड के लिए बहुत बड़ा ओफिसर था वो और अब खतम हो चुकी थी तो उसके हस्बन ने उसे जर्मनी में बुला लिया इनके रहने के लिए जर्मनी के बड़े से हाउस को खाली किया जाता है यहावर और अल्रेडी एक बहुत ही अमेर आदमी रहा करता था इसका नाम था स्टीफन स्टीफन को अब अपना सामान लेकर डारेक्ली कैम्स में रहना पड़ेगा रेचल जब यहावर बहुची तो उसका हस्वन लुईस उसे लेने के लिए आया हुआ था अभी-अभी जो वार खतम हुए यह इन दोनों के लिए बहुत ही हाड़ थे अब यहाँ पर उन न्यू स्टार्ट करना चाहते है यह जब घरवर बहुच है तो होम होना जिसे आप खाली करना पड़ेगा इसका नाम है स्टीफन यहीने वेलकम करता है यह एक बहुत ही ब्यूटिफुल सा हाउस था रात में लुईस और रेचल जब एक साथ है तो वार में उनने कितने तकलीफ हुई थी इसके बारे में वो शेर कर रहे थे आज कल रेचल ज़रा डिस्टब रहती है तो इस वज़े से स्मोकीम भी करने लग गई थी अगली दिन जब लुईस अपने जॉब पर गया तो रेवलुशन करने वाले कुछ लड़के भाहा पर थे जो अभी भी हिटलर को मानते हैं एक लड़का वाल से भागने लग या तो एक ऑफिसर को उसे शूट करना पड़ता है मरते मरते भी वो हिटलर का ही नाम लेता है लुईस को देखकर बुरा लगा क्योंकि यह सिर्फ एक टीनेजर था घर में रेचल जब घुम रही थी वो स्टीफन की बेटी को भी देखती है जिसका नाम है फ्रेडा फ्रेडा नारास थी क्योंकि उसका ही घर है और उसे ही इस तरीके से निकाला जा रहा है थोड़ी देर में जब लुईस घर पर आया तो रेचल उसे पुछती है कि प्रिवियस ओनर यहाँ से कब जाएगा लुईस दिल का बहुत ही अच्छा था वो कहता है बाहर आलत बहुत ही साथा खराप है अगर हमने स्टीफ़न और उसकी बेटी को इस तरीके से बाहर बेच दिया तो उनके खाने पिने का भी कोई भी ठीकाना नहीं रहेगा वो कहता है हम उन्हें रहने के लिए उपए का फ्लोर दे सकते है रेचल इस पर गुसा आओके वो चाहती थी क्यों दोनों अकेले रह सके अपनी लाइफ में वो कुछ चेंजे चाहती थी लूइस को इस तरीके से स्टीफ़न को बाहर निकाल देना अच्छा नहीं लगता तो रेचल की बात तो नहीं मानता रेचल के लिए घर यहां की सारी चीजे यह बहुत ही अनकमफ़टेबल थी घर में एक चेर थी जो रेचल को थोड़ी भी पसंद नहीं आती इस पर स्टीफ़न ने का कि बहुत ही फेमस चेर है सबसे जादा कमफ़टेबल रेचल को ऐसा नहीं लगता स्टीफ़न ने का इस चेर के बनाने की पीछे भी फिलोसोफी है यहां की सारी चीजे वो हेट कर रही थी स्टीफ़न फिर उसे सारी कर की कीज दे कर चला गया रात में जब रेचल और लुईस डिनर कर रही थे तो रेचल उसे पुछती है तुम इस तरीखे से बिहेव कैसे कर सकते हो जैसे सब कुछ चीज़े एकदम नॉर्मल है लुईस कहता है कि तुम्हें इस तरीखे से बाते नहीं करनी चाहिए एक्च्वल में जब वार चल रहा था तो इनके बेटी की एक बॉम की वज़े से टेथ हो गए इसी वज़े से रेचल बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है बात लेते वगब भी और रो रही थी इसे लुईस नोटिस करता है रेचल और उसके फ्रेंड डिसकस करे थे कि स्टीफन अब भी उनके साथ क्यों रहता है रेचल के फ्रेंड ने उसे का कि स्टीफन शायद तुम लोगों को हेट करता होगा वो दिखाता नहीं पर फिर भी हाग कि सब लोग हमें हेट करते है रेचल जब घर पर आये तो स्टीफन की बेटी घर का पियानो बजा रही थी स्टीफन उसे उपर वेचता है और सौरी कहता है स्टीफन ने रेचल से कहा कि उसकी मदर का था रेचल पुछती कि उसकी मदर का है स्टीफन ने कहा कि उसकी वार में टेथ हो चुकी है रेचल को इसके लिए बहुत बुरा लगता है स्टीफन अपनी बेटी को समझाने की कुशिश करता है पर वो भी बहुत ज़्यादा हर्ट है तो इस वज़े से उसकी कोई भी बात नहीं मानती नेक सिन में हम फ्रेडा को काम पर जाता हो देखते हैं वहाँ पर वो एक लटके से मिली जिसका नाम था अलवर्ड अलवर्ड एक रुवालुशनरी था और फ्रेडाओ को इंफ्लूएंस करता है नेक सिन में रेचल और लुईस के बास उनके फ्रेड आये होए थे फ्रेड ने कहा कि तुम स्टीफन को अब भी घर में क्यों रहने दे रहे हो वो शायद तुमारे खिलाब ब्लान बना रहा होगा बेबी वो अब भी हीटलर को मानता है लुईस कहता है आप इस तरीके से लोगों को जैज नहीं कर सकते मैंने उसकी आखों में देखा है वो हमें नहीं मारना चाहता लुईस के फ्रेंड को अभी हुई स्टीफन पर शक था तुसे इंक्वाइरी के लिए बुलाए जाता है उससे वो पूछते तुमारी फैमिल हीटलर के लिए गंस वगरा सप्लाइ करने में इन्वाल थी इसके बारे में तुम क्या कहना चाहते हो स्टीफन ने कहा कि मेरे फादर इनलो का बिजनिस था इसे मेरा कोई भी देना देना नहीं है वो उससे वार के बारे में पुछते हैं स्टीफन ने कहा वार में मेरी वाइफ की डेथ हो चुकी थी अफकोस मैं उससे हर्ट हो स्टेफन को जादा बुरा ना लगें तो इसलिए लुईस यहाँ पर ही इन्वेस्टिकेशन बन कर देता है स्टेफन के आइडेंटिटी के वेगरा पेपर्स अब भी गवर्मेंट के पास थे अब तक उन्होंने उसे अप्रू नहीं किया है इसी के पैरलल में हम देखते है ग्रेटा घर में सारी चीज़े देख रही थी इन चीज़ों में रेचल ने लुईस को दिया हुआ एक किफ्ट था इसमें उनकी और उनके बेटे की भी फोटो थी ये ग्रेटा चुरा लेती है Stephen अल्डेडी डिस्टरब था पर जब वो घर पर आता है तो रेचल उस पर गुस्सा हो रही थी उसे बुछती है यहाँ पर की पेंटिंग आ गही है क्या हाँ पर हिटलर की पेंटिंग थी Stephen उस पर गुस्सा हो गया रेचल कुछ भी बोल नहीं पाई नेक्सीन में हम देखते है फ्रेडा और उसका फ्रेंड अलबर्टी तोनों एक दूसरे के साथ टाइम स्प्रेंट करने लग गए थे फ्रेडा को बहुत अच्छा लगता था एक राद रेचल और लुईस के हाँ उनके फ्रेंड आने वाले थे रेचल ने बहुत अच्छे से ड्रेस किया था तो लुईस को भी बहुत अच्छी लग रही थी उसकी तारीफ करता है उसके पास आता है अच्छे से म्यूजिक लगाया हुआ था एक दूसरे के साथ इंटीमेट होना चाते थे पर लुईस को तभी कॉल आ गया सीटी में प्रोटेस चल रहा था तो वहाँ उसे जाना पड़ता है प्रोटेस करने वाले लोगों ने लुईस पर भी हमला कर दिया पर वो सिर्फ उन लोगों को हेल्प करना चाहता था आज रात भी स्टीफन बाहर था वो सिर्फ वहाँ से गुजर रहा था फिर भी पुलीस की मार उसे खानी पड़ती है वो बेचारा हर्ट होकर घर पर आया तो घर पर रेचल और उसके फ्रेंड सब पार्टी कर रहे थे लुईस का एक फ्रेंड रेचल की वाइफ का पियानो बहुत ही अजीब तरीके से बजा रहा था स्टीफन कोई अच्छा नहीं लगता तो उसे उसने स्टॉप करने के लिए कहा पर इफ्रेंड मानता नहीं इन दोनों में फाइट होने वाली थी पर सारे लोगों ने स्टीफन को रोक लिया स्टीफन की सरबर बड़ी चोट थी तो रेचल ने देखा और उसे मलम पट्टी कर दिया स्टीफन ने कहा कि तुम मुझे इग्नोर कर रही हो रेचल कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है ये दोनों करीब आ गए थे तो इंटिमेट होने लग जाते है तभी ने लुईस की गाड़ी का आवाज आया और इन्होंने अपने आपको रोक लिया लुईस भी जादा कुछ शक नहीं करता अगली दिन बात्रूम में रेचल ने उसे दिया हुआ गिफ वो चेक कर रहा था तो उसे मिल नहीं पाता उसने फ्रेडा से पुछा क्या तुमने उठाय था उसमें मेरे बेटी की फोटो है क्या तुम मुझे वापस कर सकती हो पर फ्रेडा उसे इग्नोर करकर चली गई जब लुईस और रेचल एक साथ है तो रेचल ने उसे कहा हामारे बेटी की डेट के बाद तुमें छे दिनों की छुटी मिल सकती थी पर तुमने ओ ली नहीं तुम अपने जॉब के लिए चले गए ऐसा क्यूँ मुझे तुमारी जरूरत थी तुम इस तरीके से कैसे बहेव कर सकते हो लुईस कहता है कि कंट्री में वार चल रही थी मुझे जाना जरूरी था वो इस पर जादा बात नहीं करना चाता तो यहां से चला जाता है पाच्छे दिनों गिरे लुईस को काम पर धूर जाना पड़ता है एक साम रेचल बहुत ही अकेली पड़ गई थी वो पियानो बजाने लग जाती है यह वही दून थी चो स्टीफन की वाइप बजाया करती थी यह सुनगर फ्रेटा भी उसके पास आके वो भी उसके साथ प्ले करने लग गए एक नोट बजाते बजाते फ्रेटा ने गलती कर दी तो रेचल कहती है मेरा बेटा अभी कभी यह नोट बजा नहीं पाता था उसे अपने बेटी की बहुत याद आ रही थी तो वैसे हो रोने लग गए स्टीफन विर उसके पास आया और उसे सहारा देता है अगली दिन रेचल ने स्टीफन और फ्रेटा को ब्रेकफास्ट के लिए बुला है इविनिंग में ऐसा मूवी देख रहे थे जब फ्रेटा यहाँ से चली की स्टीफन और रेचल अकेले थे तो एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है नेकसिन में हम देखते है कवर्मेंट के खिलाफ काम करने के लिए कुछ लोग टीनेज लड़कों का फाइदा उठा रहे थे लुईस इसकी इन्वेस्टिएशन कर रहा था इसमें हम देख सकते है कि अलवर्ट का भी फोटो है फ्रेडा का बॉइफरेंड पैरलल में रेचल और स्टीफन एक दुसरे के साथ मज़े कर रहे थे स्टीफन रेचल से कहता है तुम मेरे साथ खुश हो तुमारे चेरे पर स्माइल है जब से तुम यहाँ पर आई तब से तुमने कभी अभी स्माइल नहीं किया था मैं अब यहाँ से दूर चले जाने वालो माउंडन्स में रहने वालो एक अच्छा ऐसा घर बिल्ट करूंगा जहाँ पर तुम भी मेरे साथ आ सकती हो रेचल कहती कि अब तक तुम्हें तुम्हारे पेपरस नहीं मिले है स्टीफन कहता कि यह सब हो जाएगा नेकसिन मम देखते है कि फ्रेडा जब अलवर्ट के पास आई हुई थी तो उससे वो लुईस के बारे में पूछ लेता है हमेशा उसे लुईस के बारे में सारी information चाननी थी स्टीफन को उसके पेपर जल से जल मिल जाया इसलिए रेचल अपने friend से help मांग लेती है उसके friend को भी पता चल गया था कि स्टीफन और रेचल की बीच में affair है लुईस जब अपने काम से घर पर वापस आया तो बहुत ही खुश था वो गहता है मेरे बास एक good news है ये good news देने के लिए उसने स्टीफन को भी नीचे बोला है उसने कहा कि अब हम दोनों फिर से इंगलंड वापस जाने वाले है रेचल भी पहले यही चाहती थी पर अब स्टीफन की वज़े से वो बहुत ही जादा confused हो गही थी आज राते दुनों पार्टी पर जाने वाले थे इसकी information फ्रेडा अलबर्ट को दे देती है पार्टी में जाने से पहले रेचल स्टीफन से चुप चुप कर मिली स्टीफन कहता है कि उसे बता दो रेचल डर रही थी पर स्टीफन बता देगा इससे पहले उसे ही बताना था रेचल और लुइस फिर पार्टी में कहे लुइस का फ्रेड उसे कहता है अगर तुमें कुछ help की जरुवत थी तुम उसे directly मांग लेते स्टेफन के वेपर्स को अप्रूव करने के लिए तुमारी वाइव को भेजने की क्या जरूरत थी इस बात से लूइस को रेचल पर श्यक आ गया वो जिस तरीके से बिहेव कर रही थी इस सारी चीजों को सोचने लग गया उसके पास जाकर उसे कंफरंट करता है कहता है कि जो भी मैं सोच रहा हो ये क्या सब कुछ सच है रेचल उसे सौरी कहती है स्टेफन गुस्सा आता तो रेचल ने का हमारे बेटे की डेथ हो जाने के बाद सब कुछ बदर गया था तुम मुझे छोड़ कर चले गए थे हमारे बेटे की डेथ के लिए तुम मुझे दोशी मानते हो वो गुस्से में यहां से जा रही थी तो लुईस भी उसके साथ आता है अचानक से अलवर्ड ने इन पर हमला कर दिया एक आदमी मारा जाता है और लुईस ने अलवर्ड का पीछा किया अलवर्ड भागते बागते एक स्नोज से भरी हुए रिवर तक आ गया था वो अब आगे जा नहीं सकता था अलवर्ड के पीछे बीजे फ्रेडा भी उसका पीछा करते हुए आई हुई थी अचानक से अलवर्ड का पेर फिसल कर वो इस नदी में टूब जाता है फ्रेडा उसे बचाने की कोशिश करती पर वो खुद भी टूब जाती है इस वाज़े से लुईस ने उसे बचा लिया घर पर आने के बाद लुईस रेचल से कहता है तुम कुछ न्यू स्टार्ट करना चाहती थी एक नई लाइफ ये करने के लिए में तुमें ब्लेम नहीं कर सकता शायद ये सब मेरी इगलती है फ्रेडा रोदरोदे स्टीफन के पास आती है स्टीफन उसके लिए वरीड था कहता है मैं हमेशा तुमें प्रोटिक करूँगा मुझे तुमें सब कुछ चीज़े बतानी चाहिए तुम मेरे लिए बहुत इंपॉड़न्ट हो वो कहती है कि मैं मदर को बहुत मिस करती हूँ स्टीफन ने कहा कि मैं भी करता हूँ पर हम एक दुसरे के साहा थे एक दुसरे का साहर बन सकते है अगली सुबा हम देखते है रेचल और स्टेफन ये दोनों जाने के लिए रेडी थे स्टेफन लुइस को कुछ बोलने वाला था पर लुइस कहता है तो सिर्फ यहाँ से चले जाओ जाते जाते रेचल लुइस के पास आये लुइस पूछता है हमारे बेटे की डेथ कैसी हुई थी रेचल कहती है पॉन स्पोर्ट में उसकी इंस्टन डेथ हुई थी उसे जादा तकलीफ नहीं हुई लुइस कहता है, मुझे कभी भी तुम्हें छोड़कर जाना नहीं था, पर मुझे जाना पड़ा जब भी मैं तुम्हें देखता था, तो हमारे बेटी की मुझे याद आती थी तुमारा हसना, तुमारा वोइस सब कुछ मुझे उसकी याद दिलाता था ये कहकर लुइस रोने लग गया रेचल भी उसे हग कर लेती है इसके बाद वो स्टेफन के साथ चली गई लुइस उपर आता है अपने बेटे का शर्ट देखकर बहुत रोता है स्टेफन और लुइस की ट्रेन निकलने वाली थी पर रेचल अपना माइड चेंज कर लेती है स्टेफन कहता है कि ब्लीज ऐसा मत करो मुझे तुमारी जरूरत है तुम फिर से अपनी निव लाइफ स्टार्ट करना चाहती थी रेचल कहती कि मैं अब भी निव लाइफ स्टार्ट करना चाहती हू पर वो लुईस के साथ वो उसे इस तरीके से छोड़ नहीं सकती लुईस रेड़ी होकर इंगलंड के लिए जा रहा था पर ही चल उसके पास आके वो उसे गले लगा लेता है जो भी हुआ इसके लिए एक दूसरे को उनने माफ कर दिया है अपने बेटी के गुजर जाने के बाथ यह दोनों पेन में थे और इसी वज़े से इस तरीके से बिहेग कर रहे थे जब सही तरीके से एक दूसरे से इन्होंने बात की तब रियलाइज़ किया कि दोनों को एक दूसरे की बहुत जरूरत है इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको explanation अच्छा लगा तो प्लीजे से like कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हूँ तो प्लीजे चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब ते लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया